दोस्तों, नमस्कार, आज हम आपको सर्दी के मौसम में बार-बार पेसाब लगने की समस्या से छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान सा गरेलू पाई बताएंगे, जिस से ठंड के मौसम में बार-बार पेसाब लगने की प्रोब्लम से पूरी तरह छुटकारा पाया जा सक और खास कर बुजूरुब लोगों को बार-बार पेसाब लगने की ये समस्या बहुत जादा परेशान करती है क्योंकि सर्दी के मौसम में वैसे तो ठंड भी बहुत सताती है और फिर रात को कडाके की ठंड में विश्तर त्याग कर बार-बार पेसाब करने के लिए उठना प ही जादा परेशान रहते हैं तो ये गरेलू पाई आजमा कर देखें आपको सो परतिसत लाब मिलेगा और अगर सरीर में बिना किसी संकर्मन या बिमारी के सर्दी की वज़े से ठंड में आपको बार-बार पेसाब आता है तो इन गरेलू पाई से आपको बहुत ही जल्दी फाइदा देखने को मिलेगा और खास बात ये गरेलू पाई छोटे बड़े सभी उम्र के लोग आजमा कर देख सकते हैं ये बार-बार पेसाब लगने की समझा को ठीक करने वाला रामबान गरेलू पाई है इस गरेलू पाई के लिए तीन चीजों की आवशक्ता होगी खजूर, काले तिल और गुड खजूर को कूट कर और काले तिल को भून कर गुड मिला कर लड़ू बना लें और नियमित शेवन करें इस से चोटे बच्चों की बिस्तर में पेसाब करने की आदत छूट जाती है और बुजुरुग लोगों को बार-बार पेसाब करने की सम कारा मिल जाता है सर्दी के मौसम में कई दिनों तक आप इन लड़ू का सेवन कर सकते हैं और लड़ू खाकर एक गंटे तक पानी नहीं पीना है दोस्तों उमीद करता हूँ यह जानकारी अच्छी लेगेगी इसी कामना के साथ इस वर आपको सुकी और निरोगी रखें आपन उन तद सत